ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रों सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटुब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारेधरमेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफल है 11 फरवरी 2023 शनीवार का दिन है फालगुन महा के कृष्टबक्ष की शष्टी तिती है चित्रा नामक नक्षत्र होगा तथा कन्या राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल की अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में होंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो अद्रक खाकर के यात्रा अरंब कर सकते ही। राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू हो करके दस बच के तीस मिनिट तक रहेगा। इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए। तर्मा कन्य राशी में, मंगल ग्रह ब्रशब राशी में, बुद्ध ग्रह मकर राशी में, देव गुरु ब्रहसपती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह कुम्ब राशी में, शनिदेव जो की कुम्ब राशी में, राहु ग्रह मेंस राशी में तथा केतु ग्रह तुला रा राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिठुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागी शाली रहने वाली है दन इनके लिए प्रसिद्ध होगा धनलाब के सांसार कारिक्षित्र में उन्नती और प्रगति के भी उत तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरुपूर सद उप्योग करे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वैचारिक मध्वेद उत्पन नहों सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए श समपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पड़ाई के प आप रोजमर्रा की जिंदगी से हट करके दिंचरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक व शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित म बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भाउकता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाई के रोप में गणेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भग लब्धी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्यपूर्ण कायम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करे जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद खूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करण संबंदी योजनाई तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको अधिक समय व्यतित होगा अर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी चल करके आपको अच्छा फाइडा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चडाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत जो है मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूज बूज की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आहरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतर आत्मा की आबाज को अवश्य अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन्न होने की योजना बनेगी तथा रिस्तदारों की आबाजाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरभाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तद जारों के सांथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलह को नजर अंदाज न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आप आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के सांथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रु अथिक मामले अभी पूर्वहत रहेंगे अनावश्यक खर्चों पर कटोती करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप देवी जी को पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय अथा वाहन की खरीत फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किस व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन नहो सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं प्राप्ति होगी जिससे उनका होसला और आत्म इश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात क बना करके रखना अति आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परंतु यह तातका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होने के उशक्ता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फ फूल तदा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण क आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं ह हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश कर लिजे, आपको और आपके पूरे परिवार को अभी और यदक बंछ।